Good morning students. आज हम बात करते हैं हमारी पिछली क्लास को कंटिन्यू करते हुए बैक्टीरिया की स्ट्रक्चर में ही उसकी फ्लैजिला के बेसिस पर बैक्टीरिया के टाइप और उस फ्लैजिला की पूरी स्ट्रक्चर की हम बात करते हैं। देखिए, तो बैक्टीरिया की अगर मैं बात करूं तो आपको पता है जो बैक्टीरिया मोटाइल होते हैं तो उनमें फ्लैजिला प्रेजेंट होगा। Is it clear? आप देखें, instead of nine plus two arrangement of tubulin containing microtubule, they are simply a single filament of globular protein called flagellin. देखिए, मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ कि जो नॉर्मल फ्लैजिला की कंडीशंस होती हैं, जो यूकैरियोट्स में जो फ्लैजिला मिलते हैं, उनके अंदर उनका स्ट्रक्चर होता है नाइन प्लस टू अरेंजमेंट होता है, ठीक है। जबकि यहाँ आपको मिलेगा nine plus zero, nine plus zero. अगर हम इसके सेक्शन को काटेंगे तो नाइन प्लस टू का मतलब होता है सेंटर में दो ट्यूब्यूल्स होंगी और पेरिफेरी परिधि पर कितने होंगे, नौ ट्यूब्यूल्स होंगी, तो वो होता है नाइन प्लस टू अरेंजमेंट। जबकि बैक्टीरिया की फ्लैजिला को हम काटते हैं तो सेंटर में कोई भी ट्यूबुलिन नहीं होगी और पेरिफेरी पर केवल नाइन ट्यूबुलिन के फिलामेंट्स होंगे। तो पहले तो आप इस बात को समझ लें कि instead of nine plus two arrangement of tubulin containing microtubules, this is simply a single filament of globular protein called flagellin. यानी कि पूरी फ्लैजिला बनी होगी एक सिंगल एक फिलामेंट ग्लोबुलर प्रोटीन फ्लैजिलिन की। It is a single strand of monofibrillar and is made base. हाँ, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये, and is motile at base, और केवल बेस से ही ये हिलेगी, यानी कि यहाँ होगी तो ये बेस से ही मूवमेंट इसका होगा। बेस एंड रोटेट 360 डिग्री पर। देखिएगा बाकी जो flagellum होती हैं वो क्या होती है कि 180 पर फ्लैजिलेट करती है, इधर और इधर, ठीक है। जबकि ये क्या होगा, 180 पर रोटेट करेगी, ये वन थ्री सिक्सटी पर रोटेट करेगी। Is it clear? Bacteria attach to the peptone से जुड़े हुए होंगे। अब पार्ट्स देखें आप, इस फ्लैजिला में कौन कौन से पार्ट आपको दिखाई दे रहे हैं। आप इस स्ट्रक्चर को पहले आप देखेंगे। आप जानते हैं कि बैक्टीरिया की ये सेल वॉल है और ये है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। जहाँ से फ्लैजिला रिली निकलती है उसको हम बोलते हैं ब्लिफेरोप्लास्ट। क्या बोलते हैं? ब्लिफेरोप्लास्ट, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन से अटैच होता है। और प्लाज्मा मेम्ब्रेन में सबसे नीचे एक रिंग होगी, वो होगी एम रिंग, फिर होगी एस रिंग, और इन रिंग्स के बीच में आपको ये रॉड दिखाई दे रही है।
फिर सेल वॉल के अंदर पी रिंग होगी और फिर होगी आपकी सबसे ऊपर एल रिंग, यानी ये पूरा का पूरा हिस्सा जो इस मेम्ब्रेन में धसा हुआ है इसको हम बोल रहे हैं क्या, ब्लिफेरोप्लास्ट, जिसमें मेम्ब्रेन के पास वाला हिस्सा प्रॉक्सिमल सेट है और सेल वॉल के अंदर जो होगा वो होगा distal set. Is it clear? अब ये ब्लिफेरोप्लास्ट से जो हिस्सा बाहर निकलेगा ये, इसको हम क्या बोल रहे हैं, हुक। और हुक से जो हिस्सा बाहर निकल रहा है उसको हम बोल रहे हैं फिलामेंट या flagellum. तो आप देख रहे हैं कि एक फ्लैजिला में तीन चीज़ें हैं, जिसमें से इसको मैंने क्या कहा, ब्लिफेरोप्लास्ट या प्रॉक्सिमल सेट, जो दो पार्ट में डिवाइड है, मेम्ब्रेन के अंदर वाला होगा प्रॉक्सिमल सेट और जो सेल वॉल में होगा वो डिस्टल सेट। फिर इसके ऊपर निकलेगा हुक और फिर निकलेगा फिलामेंट। Is it clear? तो ये है टिपिकल स्ट्रक्चर। तो मैंने कहा सबसे नीचे क्या थी, बेसल बॉडी। बेसल बॉडी यानी कि ब्लिफेरोप्लास्ट। सबसे नीचे क्या है, बेसल बॉडी या ब्लिफेरोप्लास्ट, जो एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है जिसमें चार रिंग है, एल पी एस एम, जिसमें एल और पी सेल वॉल में है, एस और एम है जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन में है। फिर बेसल बॉडी से निकला क्या, hook, made up of different protein sub unit का बना हुआ है। फिर निकला हुआ है filament, longest and most obvious portion of the flagellum, protein molecules का बना हुआ है, arrange in spiral manner, twenty nanometre चौड़ा है ये, कितना है, ट्वेंटी नैनोमीटर चौड़ा और एक से लेकर के सत्तर नैनोमीटर तक ये लंबा हो सकता है। वर्टिकल रोज, इसमें नाइन वर्टिकल रोज आपको दिखाई देगी। Is it clear? तो ये है फ्लैजिला का स्ट्रक्चर। अब अगर मैं बात करूं कि फ्लैजिला के बेसिस पर बैक्टीरिया कितने टाइप के हैं, तो वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। आप देखें, एट्राइकस, एट्राइकस का मतलब फ्लैजिला एब्सेंट, यानी कि फ्लैजिला नहीं होगी, और ये किस में मिलेगा, लैक्टोबैसिलस के अंदर। मोनोट्राइकस, केवल मोनो का मतलब क्या होता है, एक, एक फ्लैजिला आपको दिखाई दे रही है, विब्रियो इसका एग्जाम्पल होगा। सेफेलोट्राइकस, सेफेलो मतलब होता है बंच, एक तरफ आपको ये बंच दिखाई देगा, सूडोमोनास जिसका एग्जाम्पल होगा। लोफोट्राइकस, दोनों तरफ बंच होंगे, स्पाइरिलम इसका वॉल्यूटेंस इसका एग्जाम्पल होगा, स्पाइरिलम वॉल्यूटेंस। एम्फीट्राइकस, देखिएगा एम्फी का मतलब होता है दोनों तरफ एक एक फिलामेंट फ्लैजिला आपको दिखाई दे रहा है, एग्जाम्पल नाइट्रोसोमोनास होगा। पेरीट्राइकस, मैंने अभी आपको बताया था इकोलाई में पूरी सरफेस पर आप देख रहे हैं फ्लैजिला आपको दिखाई दे रहा है, तो ये क्या होगा? पेरीट्राइकस। तो कितने टाइप के बैक्टीरिया होंगे फ्लैजिला के पोजीशन के बेसिस पर? जिनमें फ्लैजिला नहीं है वो एट्राइकस, जिसमें एक फ्लैजिला है मोनोट्राइकस, जिसमें एक पूरा गुच्छा है एक तरफ सेफेलोट्राइकस, जिसमें दोनों तरफ गुच्छे हैं वो लोफोट्राइकस, और जिसमें एक एक फ्लैजिला दोनों साइड होंगे वो होगा एम्फीट्राइकस, और चारों तरफ है तो पेरीट्राइकस। क्लियर हुआ आपको फ्लैजिला के बेसिस पर सारे बैक्टीरिया। अब एक खास चीज़ और आप देख रहे हैं, इन फ्लैजिला के अलावा भी कुछ फिलामेंट लाइक स्ट्रक्चर होती है जिन्हें हम कहते हैं पिलस या फिम्ब्री। पिलस या फिम्ब्री। पिली जो होंगी वो खोखली होलो होंगी, कोई हेलिकल स्ट्रक्चर नहीं होगी, फिलामेंट जैसी होंगी। Appendage that are thinner, shorter and more in number than flagella, यानी कि छोटी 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 बहुत सारी पिलीज लगी हुई होती हैं बैक्टीरिया की सरफेस पर जो फ्लैजिला से छोटी होंगी। Is it clear? जो फ्लैजिला से छोटी होंगी। Fimbriae are function as organ of adhesion. देखिए सरफेस पे चिपकाने का काम किसका होता है? फिम्ब्री का होता है। फिम्ब्री क्या करती है? सरफेस पे चिपका के रखती है किसी भी बैक्टीरिया को। अब मैं आपको जो बता रहा हूँ, a special type of pili जिन्हें हम कहते हैं सेक्स पिली या एफ पिलस। कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जिनमें ये सेक्स पिलीज इस तरह से होती हैं जो दूसरे बैक्टीरिया के साथ इन्हें चिपकाने में मदद करती है। इस यानी एक का जेनेटिक मटेरियल इसमें आ जाता है इन सेक्स पिली की वजह से, यानी कि इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने में ये मदद करती हैं। तो ये पिली हो गई जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मदद कर रही है, तो आप इन्हें क्या कहेंगे? सेक्स पिली। यानी कि दो बैक्टीरिया है उनके कॉन्जुगेशन के लिए ये एक बैक्टीरिया और ये दूसरा बैक्टीरिया, इन दोनों के कॉन्जुगेशन के लिए जो फिलामेंट जरूरी होते हैं उन्हें हम कहते हैं सेक्स पिली, जो बैक्टीरिया को कॉन्जुगेशन करने में मदद करेंगे। फिम्ब्री का डायमीटर है जो बहुत छोटा है, three to ten nanometre in diameter होते हैं। तो ये समझ में आया आपको स्पेशल टाइप की पिलस एंड फिम्ब्री में। तो ये था बैक्टीरिया के फिलामेंट यानी flagellum, उसके स्ट्रक्चर, उसके बेसिस पर बैक्टीरिया के टाइप्स, पिली, सेक्स पिली और फिम्ब्री के बारे में। अब हम बात करते हैं बैक्टीरिया की staining technique is very very important, जो प्रैक्टिकल के लिए भी काफ़ी इम्पॉर्टेंट है और वैसे भी आपको आना चाहिए, एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है।
बैक्टीरिया को हम जानते हैं, हम बोलते हैं कि gram negative, gram positive bacteria, ये सब कैसे पता लगता है? इसके लिए हम करते हैं इनकी स्टेनिंग टेक्निक से। Gram staining, यानी साइंटिस्ट ग्राम ने इनको स्टेन करके बताया था, इसीलिए इनको हम बोलते हैं Gram staining Technique. अब ये टेक्निक क्या है? सबसे पहले इसको क्रिस्टन ग्राम ने कब इंट्रोड्यूस किया था? 1884 में। कभी बैक्टीरिया की अगर आपने स्लाइड बनाई है तो मैं आपको बता देता हूँ, ये प्रैक्टिकल में भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप क्या करेंगे, एक स्लाइड लेंगे और उस पर हम दही यानी कि कर्ड की एक ड्रॉप डालेंगे। Is it clear? और उस पर डालने के बाद उस पर हम क्या डालेंगे, एक ख़ास केमिकल होगा क्रिस्टल वायोलेट और जेंटियम वायलेट। आप सीधा एक ही याद रखें, क्रिस्टल वायलेट डालेंगे एक ड्रॉप उस पर, तो सारे के सारे बैक्टीरिया किस कलर से स्टेन हो जाएंगे? ब्लूइश पर्पल कलर से स्टेन हो जाएंगे। भाई हमने क्या किया कि कर्ड की एक ड्रॉप ली और उस पर हमने क्रिस्टल वायलेट से स्टेन किया और उसके ऊपर हमने कवर स्लिप से उसको ढक करके वॉश कर दिया, तो जो उसमें बचेगा वो सारे पर्पल और ब्लूइश कलर से स्टेन हो जाएंगे। अब हम उस पर क्या डालेंगे? Point five percent of iodine solution, point five percent का आयोडीन सॉल्यूशन उसमें डाल देंगे। तो जो क्रिस्टल वायलेट चिपका था बैक्टीरिया के सरफेस पे वो फिक्स हो जाएगा, वो अब हटेगा नहीं और एक कॉम्प्लेक्स बन के फिक्स होगा, और वो कॉम्प्लेक्स होगा crystal violet iodine complex. Crystal violet iodine complex बन जाएगा और उससे वो फिक्स हो गया। अब हम क्या करेंगे, डी स्टेनिंग करेंगे, डी स्टेनिंग विद अल्कोहल और एसीटोन। अब हम उस पर क्या डालेंगे, अल्कोहल डालते हैं हम जनरली, जिससे क्या होता है कि ये complex crystal violet iodine complex अगर नहीं हटता है, भाई ये अल्कोहल डालते ही हट जाना चाहिए, अगर हट गया, स्टेन ख़त्म हो गया, तो वो तो हो गई ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया। और अगर ये स्टेन नहीं हटता है और रिटेन रहता है तो वो बैक्टीरिया हो गए ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया। तो आपको समझ में आई कैसे क्या हुआ? भाई कुछ नहीं किया हमने, हमने क्या किया कि एक स्लाइड पर कर्ड की एक ड्रॉप ली, उसमें क्रिस्टल वॉयलेट डाला, तो सारे के सारे ब्लूइश पर्पल ब्लूइश कलर से स्टेन हो गए। फिर उस स्टेन को फिक्स करने के लिए 0.5% आयोडीन का सॉल्यूशन डाल दिया उस पर, तो वो ब्लू कलर था वो एकदम फिक्स हो जाएगा और एक कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। कौन सा? क्रिस्टल वायलेट आयोडीन कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। अब हमने क्या किया, जैसे ही वो सॉल्यूशन बन गया तो हमने उस पर क्या डाल दिया, अल्कोहल डाला। अल्कोहल डालने से क्या होगा कि ये कॉम्प्लेक्स है जो इस पर रिएक्ट करेगा। अगर ये कॉम्प्लेक्स रिमूव हो गया, स्टेन ख़त्म कर दिया अल्कोहल ने, तो वो हो गए ग्राम नेगेटिव, और अगर स्टेन ख़त्म नहीं हुआ, वैसा का वैसा ही रहा, तो वो हो गए ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया। तो समझ में आया आपको, एकदम इजी वे में है ये Gram staining technique. Gram negative become colourless on treating with destaining agent due to the thin cell wall. आप कहेंगे कि सर वो ख़त्म क्यों हो गया? क्योंकि उसके ऊपर जो सेल वॉल है वो बहुत पतली थी, इसकी वजह से वो वहाँ से रिमूव हो गया। And move lipid in cell wall, वहाँ से निकल गया, और पॉजिटिव में बहुत थिक होने की वजह से वो उस पर ही रह गया। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरियाज में डिफरेंसेस। Thank you.